नमस्कार आदाव इस वक्त आप देख रहे हैं मेरे साथ CIV इंडिया निउस तो चलिए शुरू करते हैं खबरों खांसे सिला आवारा घूम रहे गौवंश द्वारा किसानों के फसल को किये जा रहे नुकसान वह आए दिन गौवंश द्वारा लोगों को को चोटिल किये जाने की खबरें लगातार मीडिया में प्रकाशित हो रही थी साथ ही साथ जगह जगह हो रहे प्रदर्शन को देखते हुए शासन प्रशासन के आदेश के बीच नगर पंचायत भोगाउं के कर्मचारियों ने लाठी डंडों से लैस होकर रामलीला मैदान मे पांडाल में तो बंद कर दिया गया लेकिन उनके खाने पीने की कोई विवस्था नहीं की गई पासिवन ने नगर पंचायत के मेरेज हाल के समसेबल से गववंच के लिए पानी की विवस्था तो कर दी गई पानी वो खाने के लिए लगभग एक दरजन नाद भी रखवा गई है इस समद में जब नगर पंचायत के अधिशासी अधिकारी से बात करने की कोशिश की गई तो उनका फोन नहीं उठा नगर पंचायत को वरिष्ट लिपिक आकाश वर्मा ने बताया कि गववंच की खाने के लिए भूसे आदी की विवस्था की जा रही है साथ ही वै अगर पंचायत के बाबू आकाश वर्मा द्वारा उप्शार कराये गया लगवक्शार दर्जन से अधिक गववंच को बाउंडर यूफ पंडाल में घेर कर बंद किया जा चुका है आगे भी ये काम चलता रहेगा अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगी तो खबर को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें साथ ही स्क्रीन पर दिखरें घंटी को दबाएं ताकि आप तक हमारी सभी खबरों के नोटिफिकेशन पहुंचते रहे